हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में आप टेट जानें सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ आमने सामने इधर उधर कहीं कुछ नज़र ना आए लाहॉर समेट पंजाब में धुन में सब धुन ला दिया मोजवे कई मकामात पर बन हाइवेस पर हदे निगाफ इंतहाई कम गाड़ियां रिंग रिंग कर चलने लगी ट्रेनों का शेजूल मुतासिर अलामा इकबाल इंटरनेशनल एरपोर्ट पर प्लाइट आपरेशन मौतल अभी तो सर्दी शुरू हुई है दांस बज़ने लगे इस कर्दू में दरजा हरारत पंपी 10 रिकॉर्ड लहौर और फैसलाबाद में भी 12 चार्ड डिगरी हो गया कोईटा, आसाथ, कश्पीर, गिल्गित, पलतिस्तान, बालाई लाकों में बर्थबारी अमरीकी सद्र की इल्जाम तराशियां पारलिमेंट की नेशनल सेक्यूरिटी कमेटी का इजलास साच होगा वजीर खारजा, खौजा आसिफ, काबीना इजलास और कौमी सलावती कमेटी के फैसलों पर ब्रीसिंग देंगे कौम का ट्वीट ना पसंदीदा, पाकिस्तान की कुर्बानियों का इतलाफ हर किसम के हालात में इसलामबाद के साथ खड़े हैं तुर्क सदर का आईलान, स्यव अर्दवान का, सदर ममनून हुसें को फौन, यक जहती का इजहार पाकिस्तान के खिलाफ अमरीकी एक्षिन हुआ तो जबाब अवामी अंग्मंगों के मताबिक दिया जाएगा हकानी नेटवर्क के खिलाफ कारवाईयों के साथ जल्द नज़र आएंगे डी जी आई स्पी आर कार्टरम के बयान पर रदे अमर कराजी में तहरीक इंसाब का धरना खत्म हलीम आदिल शेक समयत तमाम गिरफदार कारकुनों और रहनुमाओ की रहाई शाराए फैसल को ट्रफिक के लिए खोल दिया जिया लाहॉर जोहर टाउन में शादी की तक्रीब में फारिंग मने अफजल कोकर और एम पिए सेफल मलू कोकर के भतीजे समयत तीन अफराजां बाहग छेज़स सक्मी हमने अवामी खित्मत और एक सियासी जमात के कायट में इल्जाम तराशी में नाम बनाया तरकी मुखालिब सियासी अनासिट को अवाम की अदालत में जवाब देना पड़ेगा वजरियला पंजाब शेबाज शरीफ की लीगी अरकान से मुलाकात में कुफचतूग बलुचिस्तान में मखनूत हकूमत डगमगाने लगी एसन अकबाल और साध रफी की जल्ब कोचा आमद मतवके सर्फराज बुक्टी की बड़तर्फी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया अब कोई जराइम पेशा शक्स बचकर दिखाए लहार के 1750 पॉइंट्स पर 8000 कैमरे नस वजिलियाला बंजाब आज सेफ सिटी प्राजेक्ट क्या एक्स अताक करेंगे मौसम ने करवट ली है जी हाँ अभी तो सर्दी शुरू हुई है मजीद धुन्द और बारिश का इमकान जाहिर किया जा रहा है पहाडों पर बर्फ से सर्दी बढ़ेगी जबके लाहुर में पारा चार डिग्री तक गिर गया और ये भी कहा जा रहा है महकमे मौसमियात के जानब से के मजीद धुन्द भी पड़ सकती है सकर्दू में मन्फी दस जबके कोईटा अजाद कश्मीर और गिल्गित पलतिस्तान में बर्फ बारी चारी है लाहुर में पारा चार डिग्री तक गिर गया है जिसकी वज़ा से शेहरी ठेटर कर रह गये है लाहुर की बात की जाए तो लाहुर में इस वक्त शदीद सर्दी का राज है जबके मजीद धुन्द पड़ेगी ऐसा बताना है महकमे मौसमियात का मौसम का मिज़ाश तो सर्द होता जा रहा है वही धुन भी अंधा धुन पर रही है आमने सामने इधर उधर कुछ नजर नहीं आ रहा लाहुर समेट पंजाब में धुन्द ने सब कुछ धुन्दा कर रख दिया मोचर वे अक्सर मकामात पर बंद है हाइवेस पर हद निगा इंतहाई कम है गाड़ियां रिंग रिंग कर चलने लगी है ट्रेनों का शेडियूल भी बुरी तरहां से मतासिर हुआ है जिसके बाइस मसाफर परेशान होकर रह गए है पंजाब के मुक्तलि फिलाकों में कडाके दास सर्दी और धुन का राज बरकरार है लाहॉर में पाराच चार डिगरी तक गिर गया मोचर वे को कई माकामात पर बंद कर दिया गया शदीध हुन के बाइस लाहॉर एरपोर्ट पर फ्लाइट आपरेशन मौतल होकर रह गया जब के कोल चास जियारत और गिर्दोनवा में साल नौकी पहली बारिश और पहाडों पर हल्की हल्की बरकवारी ने सर्दी की शितत में इजाफा कर दिया एक तरफ शदी दूसरी जाने बंदा धुंद धुंद और रास्ते गुम सर्दी ने लोगों के कडाके निकाल दिये धुंद ने सब कुछ धुंदला दिया मौसम का हाल बताने वालों के मताबक लाहार में सूरज आज बादलों और धुंद की लपेट में रहेगा जिससे सर्दी की शदी लहर माचूत रहेगी हदे निगाह इंतहाई कम होने से लाहार एरपोर्ट पर परवासों का निजाम मौतल रहा बेरों ने मुलक से आने वाली परवासों को दूसरे शेहरों की जानिब रवाना कर दिया गया मुसाफिर थज कर रह गये मोटर वे कई मुकमाद से बंद है मोटर वे हुकाम का कहना है शेहरी गयर ज़रूरी सफ़र से गुरेस करें धुंद के बाइस ट्रेने भी रिंग ने लगी कराची से लहौर आने वाली बेश्टर गारिया ताखीर का शिकार रही उधर कोईटा, जियारत और गिर्दोनवा में साल नौ की पहली बारिश और पहारों पर हल्की बर्थबारी के बाद सर्दी के शिद्ध में इजाफा हो गया मौसम का हाल बताने वालों ने कहा है मुलके बेशतर आलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहे गा ताहम मालाकंड हजारा डिविजन में बाद मकामात पर गरद चमक के साथ बारिश और बहारों पर बर्थबारी का भी इमकान है आपको बताएं कि धुन के बाइस अलामा अकबाल एरपोर्ट लाहॉर पर फलाइट आपरेशन मौतल होकर रह गया धुन के बाइस 51 परवासे मतासर हुई जबके 14 मनसूख हो गई हैं अंद्रून और बेरून मुलकी 37 परवासे भी ताखिर का शिकार हुई है धुन के बाइस आपको बताएं कि अलामा अकबाल एरपोर्ट पर फलाइट आपरेशन मतासर हुई है और धुन के बाइस 51 परवासे मतासर हुई है जिन में से 14 को मनसूख कर दिया गया है इसके साथ साथ अंद्रून और बेरून मुलकी 37 परवासे ऐसी है जो के धुन के बाइस ताखिर का शिकार हुई है आगे बढ़ते हुए बताएं आपको के छुटियां तो खत्म हो गई है लेकिन सर्दी बढ़ने लगी है जी हाँ बच्चे जो है स्कूल जाने में उन्हें बड़ी मुश्किल पेशा रही है क्योंके सक्त सर्दी है और ऐसे में बच्चों का स्कूल जाना महाल हो गया है नन्ने मुन्ने पूल जो है वो ठिटरने लगे है और सर्दी का मकाबला करने के लिए तमाम ही हत्यार इस्तमाल किये जा रहे हैं टोपी, स्वेटर, जैकेट, मफलर, दस्ता ने सब कुछ निकाल लिया पंजाब में सर्दी की शदीद लहर जारी है और धुन निकलने के बाद बाहर निकलना मुश्किल हो गया है ऐसे में बचों की स्कूल की चुटियां खत्म हो गई है सर्दीयां भार गई हैं लेकि छुटियां नहीं होने जब प्राही में नुकसान हो गई है पहले छुटियां दे दिया जब ठंड नहीं थे, अब ठंड है तो आप स्कूल पुला रहे है स्कूल जाते बच्चे ही नहीं, वालिदेन भी सर्दी से परेशान है बच्चों को सुप स्कूल छोड़के आना किसी चैलिंज से कब नहीं मोटरसाइकल सवार तो कुछ ज्यादा ही मौताद नज़रा रहे हैं जिब को इस शदीद मौसम में वालिदेन क्या कहते हैं आए उन्हीं की जबानी सुनते हैं फोकस हिस्टा ये शुरू हुआ है दून तो बहुत ज़्यादा है मगर बच्चों को छोड़ने के लिए बड़ी परेशानी बनती है जब सर्दी ज़्याद हो तब चुटी होनी चाहिए आप जैसे सर्दी ज़्याद आप चुटी होनी चाहिए तो आप चुटी है नहीं है चुटी है और वाके पहले दे दी इनोंने इने बाद में देनी चाहिए थे चुटी है दूसे जाने वजिर अलब पंजाब का पढ़ो पंजाब बढ़ो पंजाब का नारा महस नारा ही निकला पस्रूर के गार्मिन प्राइमरी स्कूल में सर्दी और धुन में बच्चे खुले आसमान तले बैटने पर मचबूर हैं स्कूल की इमारत के चार में से दो कम्रे खस्ता हाली के बाइस गिराए जा चुके हैं कि अलाका मकीनों का कहना है कि कई बार मतलगा MPA और CEO Education को दर्खास ने दे चुके हैं लेकिन उसके बावजूद कोई शनवाई नहीं हुई शदी सर्दी के बाइस बच्चे मुक्तलिफ मौसमी बिमारियों में मुब्तला होने लगे हैं पढ़ो पंजाब, बढ़ो पंजाब की बात करने वाले ये नहीं देख रहे कि इतनी ठंड में खुले आसमान तले बैटकर बच्चे कैसे पढ़ेंगे इसे पर बात कर लेते हैं माहसत मौजूद है दुने ने उसके नमाएंदे अमर फारू अमर बताये गाईला का मकिन क्या कहते हैं जी बिल्कुल ये अंतहाई अफसोसनाग बात है जी वजीरियाला पंजाब के बलंदो बांग नारू के बाफजू स्यालकोर्ट की तस्थील पसरूर के गोर्मेंट प्रैमरी स्कूल रजादे वाली में सरकारी स्कूल में बच्चे शदीद दोंदोर सर्दी में खुले आस्मान के तले तलीम हासल करने पर मजबूर है स्यालकोर्ट की तस्थील पसरूर के गाउन रजादे वाली में दो कमरे हस्ता हाली के बाइस ग्राय चाच चुके हैं लेकिन फंड की अदम दस्तियाबी की वज़ा से जो है कमरे तमीर ना हो सके है इस स्कूल में गरीब और मेहनत कश के अफराद के जो बच्चे और चोटी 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 बच्चियां जेवरे तलीम से रास्ता होती है लाका मकीनों का कहना है कि कई बार जो मतलका MPA और DC स्याल कोट को भी अगा किया है लेकिन कोई सनवाई ना हुई है पोस्ति में भी वाज़े तोर पे देखा जा सकता है शदी दुन्द और सर्दी में बच्चे जो है वो पाउं में खुले जूते पैने हुए खुले आस्मान तरे तलीम हासल कर रहे है और शदी दुन्द के बाइस जो है बच्चे मुट्रिफ मुश्मी बमारियों में मुट्ला भी हो रहे है ठीक है बहुत शुक्री आउमर फारुग मौसम के सुरते हाल ऐसी है कि सिर्फ पाकिस्तान मी नहीं बलके अमरीका और यॉर्प में भी मौसम की शिद्धत ने कारोवारी जिन्दगी मौत्तल कर दिया है अमरीका में शिमाली कुतब से आने वाली हवाउं ने हर शेय को मुझमित कर दिया है उधर समंदरी तुफान एलेनूर ने बरतानिया, फ्रांस और सुईजर लेंड में तबाही पहला दी अमरीका में शदीद सर्दी की लहर जारी है रियासत फ्लोरीडा में तीन दहाईयों के बाद पहली बार शदीद बर्फबारी हुई शेह टेला हासी में 1989 के बाद हुई बर्फबारी के बाइस ट्रैफिक के निजाम में रखना पड़ गया रियासतों फ्लोरीडा, जॉर्जिया और शुमाली के अरॉलेना में अमरजंसी नाफिस कर दी गई है महकमे मौस्मियाद की वर्जिनिया और मेसेच्चुइट समयत मुख्लिफ रियासतों में आएंदा 24 घंटों में मसीद बर्फबारी की पेशगोई की है उदर योरप में तुफ़ान अले नूर ने तबाही पहला दी बर्तानिया में 160 किलो मीटर फी घंटा की रफ़तार से चलने वाली हवाओं ने दरخت और घर तबाह कर दिये मुख्लिफ हाथसाथ में एक शक्स अलाग तरजनों जखमी हजारों अफराद बिजली से महरूम इमदादी सरगर्मिया जारी फ्रीजलेंड में अले नूर की तुफानी हवाओं से ट्रेन पट्री से उतर गई हाथसे में आठ अफराद जखमी हो गए फ्रांस में डेर सौ किलो मीटर फी घंटा की रफ़तार से चलने वाली हवा ने दो लाग घरों को बिजली से महरूम कर दिया हुकाम ने आइफल टावर को सयाहों के लिए बंद कर दिया दूसरे जानेब शिमाली अमरीका में खून जमा देने वाली सरती पड़ी तो जबरदस नजारे बन गए नियाकरा फॉल का बरफ से ढखा दिल फरेब हुसन देखने सयाहों की बड़ी तादाद पहुंची नियू यॉर्क में फवारों का पानी भी जम गया बरफानी बौसम से नियाकरा अप्शार का हुसन दुबाला हो गया शदीद सर्दी के वज़ा से जमी आप्शार का नजारा किसी शायर के शेल और मसवर के शाहकार से बढ़कर हुबसूरत है आप्शार पर जमी हुई बरफ और बीच में बहता पानी दिल चस्प नजारे ने शायकीन को महभूद कर दिया गुद्रत का दिल परेफ शाहकार देखने के लिए बड़ी तादाद में सया नियाकरा का रुख कर रहे हैं और सर्द मौसम से खुब लुद्फफंदोस होते दिखाई दे रहे हैं उदर नियू यॉक में दरजा हरारत मन्फी होने से फवारों का पानी जम गया मौसम की सर्दी के बाद पाक अमरीका तालुकात में सर्द मौरी का जिकर करते हुए आपको बताएं कि डी जी आई एस पी आर मेजर जरनल आसिफ गफूर ने कहा है कि अगर पाकिस्तान के खिलाफ अमरीकी एक्शन हुआ तो इसका जवाब पाकिस्तान के अवाम की अमंगों के मताबक दिया जाएगा हकानी नेटवर्क के खिलाफ कारवाईयों के असरात आने वाले वक्त में नज़र आएंगे अमरीकी सदर के बयान पर पाक फॉच का दो टोक जवाब अमरीकी एक्शन की सूरत में कौमी अमंगों के मताबक जवाब देने का आज़िए बीजी आईस पियार ने वाज़े कर दिया कि खित्ते के सिक्यूरिटी से मताले कोई डिक्टेट नहीं कर सकता पाकिस्तान अपने वकार पर समझगता नहीं करेगा मेजर जनरल असिफ गफूर ने कहा कि हकानी नेटवर के खिलाफ कारवाईयों के असरात आने वाले वक्त में नज़र आएंगे पाकिस्तान अमरीका इतिहादी हैं एक दूसरे से जंग नहीं कर सकते पाक फॉच के तर्जमान ने बताया कि पाक अमरीका तालुकात में भारत बड़ी रुकावट है पाकिस्तान कामियाबी की तरफ बढ़ रहा था कि कल्भुशन का मौामला सामने आ गया हमसाया मुल्क पाकिस्तान को तरकी करते हुए नहीं देख सकता बी जी आइस पियार का कहना था कि पाकिस्तान अमरीका को अफगानिस्तान में कामियाब देखना चाहता है पड़ोसी मुल्क में अमन का फाइदा सब को होगा अभी आपको बताएं कि अमरीकी सदर के इल्जाम तराशियां जिन पर पार्लिमेंट की नेशनल सेक्यूरिटी कमेटी का इजलास आज होगा पार्लिमेंट की ने देटक्ट